तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पिछले लेक्चर में हम लोग instantaneous axis of rotation, point of instantaneous axis of rotation देख चुके थे। तो आइए उसी पे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। Angular momentum निकालते हैं। पहले हम लोग को point of instantaneous axis of rotation, point of instantaneous axis of rotation कैसे निकालेंगे याद है हमको? एक ऐसा पॉइंट चाहिए जिसके नेट वेलोसिटी जीरो है, ठीक है। उसको दो निकालने का दो तरीका, या तो सीधे सीधे हमको पता हो जाए नेट वेलोसिटी जीरो कैसे, यानी वी और जो भी जैसे भी जितने वेलोसिटीज़ हैं उसको उस पॉइंट पे किसी पॉइंट का निकल आए कि नेट वेलोसिटी जीरो तो ऐसे, या तो किसी दो जगह का वेलोसिटी हमको पता हो रिजिड बॉडी सिस्टम में और दोनों में परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे, जहाँ पे वो परपेंडिकुलर्स मिलेंगे वही होगा आई ए आर, ठीक है, point of I A R. Clear है? आइए इस एग्जाम्पल में देखते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ कोई rod दिया हुआ है जिसका मास एम है, लेंथ एल है, सेंटर मास की वेलोसिटी we not है, क्लॉकवाइज ओमेगा है, ओमेगा की value three V naught by L है, ठीक है। और बोल रहा है हमको कि कोई पॉइंट जो है सेंटर मास से just L by three below है, उस पॉइंट के अबाउट हमको Angular momentum निकालना है, ठीक है। किस पॉइंट के अबाउट निकालना है Angular momentum? सेंटर मास से एल बाई थ्री बिलो। अब देखो इस पॉइंट की एक खास बात है यहाँ पे कि अगर तुम इस rod को देखोगे, ये we not है तो एस पॉइंट की भी वेलोसिटी we not ही होगी ट्रांसलेशन में अगर हम देखें, प्लस रोटेशन की वजह से ये ऐसे रोटेट हो रहा है तो यहाँ की वेलोसिटी क्या हो जाएगा, ओमेगा कितना डिस्टेंस है, L by three. Omega L by three की वैल्यू, ओमेगा की वैल्यू क्या है, three V naught by L है, तो ओमेगा की जगह अगर three V naught by L रखोगे तो three V naught by L into L by three, तो ये we not आ जाएगा। तो लेफ्ट भी we not जा रहा है, आगे भी नॉट जा रहा है, यानी नेट वेलोसिटी एस की क्या हो जाएगी, जीरो, यानी वी एस की वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है, वी एस की वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो यानी इसके अबाउट वो प्योर रोटेशन में, तो हम लोग सीधे सीधे आई ओमेगा लगा सकते हैं, इसके about I into omega. Clear है? तो ध्यान दीजिए, हम लोग दोनों तरीके से सॉल्व करते हैं इसको। एक हमारे पास फॉर्मूला होता है, हमारे पास कौन सा फॉर्मूला होता है, R naught cross M V naught plus I centre mass into omega. तो उससे पहले निकाल लेते हैं, तो उससे पहले निकालते हैं इसके अबाउट, तो are not क्या होगा, जिस पॉइंट के अबाउट निकाल रहे हैं वहाँ से सेंटर मास की डिस्टेंस यानी एल बाई थ्री, ठीक। ये rod था, ये we not है, तो यहाँ से तो R cross M V, R naught cross M V naught, यानी क्लॉकवाइज आ गया, क्लॉकवाइज को पॉजिटिव मान लेते हैं। तो are not की वैल्यू क्या है, एल बाई थ्री, दोनों परपेंडिकुलर है are not और we not, तो दोनों के बीच का एंगल नाइन्टी साइन नाइन्टी हो जाएगा। तो R naught L by three M V naught, clockwise को पॉजिटिव माने, plus I centre mass into omega, ये भी क्लॉकवाइज है ओमेगा, तो I centre mass into omega M L square by twelve into omega. अब ओमेगा की वैल्यू रख दो three V naught by L, three V naught by L रखेंगे तो M V naught by L ये आ गया, M V naught L by four, और इधर M V naught L by three है, दोनों को सॉल्व करोगे तो seven M V naught L by twelve आ जाएगा। वेक्टर फॉर्म में लिखोगे तो we not की जगह ओमेगा एल बाई थ्री रख दो, यहाँ से we not की जगह क्या हो जाएगा, ओमेगा एल बाई थ्री रख दो, क्योंकि क्लॉकवाइज है, ये क्लॉकवाइज ही आ रहा है ना, हम लोग क्लॉकवाइज ये थी, क्लॉकवाइज है, ओमेगा भी क्लॉकवाइज है, डायरेक्ट रख सकते हैं। अगर एंटी क्लॉकवाइज तो माइनस लगाते हैं, तो ओमेगा एल बाई थ्री रख दिए, ओमेगा एल बाई थ्री रख दिए, तो ये आ गया seven by thirty six M L square omega vector. ठीक, ये तो उस वाले फॉर्मूले से आ गया। अब ध्यान दीजिए, अगर ये instantaneous axis of rotation है तो हम सीधे सीधे आई ओमेगा रख सकते थे, क्योंकि इसके अबाउट प्योर रोटेशन में, जब भी किसी एक्सिस के अबाउट प्योर रोटेशन में हो तो angular momentum आई ओमेगा रख दे। तो आई ओमेगा रख के देखिए वही चीज़ आ रहा है कि नहीं। आई ओमेगा रखिए तो इसके अबाउट I निकालिए तो आई क्या हो जाएगा, इसके अबाउट I हमको पता है सेंटर मास के about M L square by twelve plus M D square, parallel axis हो ना, तो M L square by twelve plus M D square, D की वैल्यू कितना डिस्टेंस है ये एल बाई थ्री, तो एम एल बाई थ्री का स्क्वायर इंटू ओमेगा। ठीक है, तो यहाँ से देखिए M L square by twelve plus M L square by nine, ठीक है, एल सी एम लेंगे थर्टी सिक्स, ये हो जाएगा three plus four seven by thirty six M L square omega. Same चीज़ आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है, यानी परफेक्ट काम कर रहा है हम लोग का ये जो फॉर्मूला है angular momentum निकालने का, वो परफेक्ट काम कर रहा है। क्लियर है? एक आध एग्जाम्पल और देखते हैं। ठीक है, जैसे स्फीयर का देखते हैं। एक स्फीयर है solid sphere, जिसका मास एम है, रेडियस are है, सेंटर मास की वेलोसिटी we not है, एंगुलर वेलोसिटी क्लॉकवाइज ओमेगा है, ओमेगा की value two V naught by R है। ठीक है, हमको किसके अबाउट angular momentum निकालना है, सेंटर मास से R by two distance below it S पे। ठीक है, ये ऐसे है तो यहाँ से एस पे निकालना है। ये कितना डिस्टेंस है, आर बाई टू। तो इसकी एक खासम खास बात है इस पॉइंट का, क्या इसकी वेलोसिटी क्या होगी, जीरो। देख लो, जैसे आप देखो कि we not है तो उस पॉइंट की वेलोसिटी we not हो जाएगी। ठीक, ये कितना distance R by two, omega ऐसे है तो इसकी वेलोसिटी क्लॉकवाइज है तो पीछे हो जाएगा omega R by two. Omega की value two V naught by R है, यहाँ two V naught by R रखो तो ये we not ही हो जाएगा। तो यानी पीछे we not आगे we not, यानी इसकी वेलोसिटी क्या हो गई, जीरो हो गई। ठीक है, तो यानी यहाँ इसके अबाउट अगर angular momentum निकालना तो सीधे सीधे हम इसके अबाउट I into omega कर देंगे। ठीक है, क्लियर है? आ या तो फिर वो अपना फॉर्मूला रोलिंग वाला, मतलब R R naught cross M V naught plus I centre mass into omega. चलिए आइए दोनों से करके देख लेते हैं। पहले R naught cross M V naught plus I centre mass into omega. तो इसके अबाउट अगर are not ऐसे लगाएंगे, we not आगे जा रहा है, are not ये वाला वैल्यू हो जाएगा कितना है, R by two cross clockwise हो जाएगा, क्लॉकवाइज को पॉजिटिव मान लिए, तो are not की वैल्यू आर बाई टू, दोनों के बीच का नाइन्टी डिग्री है, साइन नाइन्टी, तो R by two M V naught, तो R by two M V naught, ठीक है, plus I centre mass, I centre mass क्या हो जाएगा, आई सेंटर मास इंटू ओमेगा, तो two by five M R square, ये भी क्लॉकवाइज होती है, ये भी प्लस इंटू ओमेगा, ओमेगा की वैल्यू रख दो two V naught by R, तो four M V naught R by five हो जाएगा, तो M V naught R by two plus four M V naught R by five, L C M लेंगे आएगा टेन। ठीक है, इसको थोड़ा जूम कर ले, तो एलसीएम आएगा टेन, ये हो जाएगा तुम्हारा फाइव और ये thirteen M V naught R by ten, ठीक है। इसको अगर हम लोग वेक्टर फॉर्म में लिखें, क्लॉकवाइज है, ओमेगा भी क्लॉकवाइज था, तो ओमेगा की वैल्यू, सॉरी we not की वैल्यू रख दो, we not की value omega R by two हो जाएगा, यहाँ ओमेगा आर बाई टू रखेंगे तो thirteen by twenty M R square omega हो जाएगा। ऑल्टरनेटिव मेथड क्या था हमारे पास कि इसके अबाउट प्योर रोटेशन है, इसी के अबाउट निकालना भी हमको, ध्यान दीजिए, तभी हम अप्लाई करेंगे जब इसकी नेट वेलोसिटी क्या होगी, जीरो, जिसके अबाउट निकालना, तो इसके अबाउट निकालना तो इसके अबाउट आई ओमेगा, तो आई ओमेगा करिए, तो इसके अबाउट आई ओमेगा क्या करेंगे, तो इसका हम लोग वही I centre mass plus M D square, I centre mass plus M D square, I centre mass क्या है two by five M R square और प्लस एम डी, डी की वैल्यू कितना है आर बाई टू, तो M, M R by two का स्क्वायर इंटू ओमेगा, ठीक है। सॉल्व करिए तो ये two by five M R square, ये M R square by four, twenty हो जाएगा एल सी एम, ठीक है, एट प्लस फाइव थर्टीन, ठीक, तो थर्टीन बाई ट्वेंटी, तो क्या आ गया हमारे पास thirteen by twenty M R square omega, तो सेम चीज़ आ गया कि नहीं, ये सॉरी यहाँ पे वेक्टर फॉर्म में, तो इसके लिए फॉर्म में वही आएगा क्लॉकवाइज, तो क्लियर है। तो जब भी अगर हमको Instantaneous Axis of Rotation या वो पॉइंट पता हो तो अगर उसके अबाउट Angular momentum निकालना तो सीधे सीधे आई ओमेगा कर देंगे, क्लियर है। चलिए इस लेक्चर में यही रोकते हैं, बाकी आगे की चीज़ें हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, ठीक है। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, thank you.